नमस्कार दोस्तों माही डिटीएज चनल में आपका स्वागत है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको टाटा स्काइप फूल इंस्टोलिशन बता रहा हूँ तो हमारी चनल लाइक शेर और सब्सक्राइब किजिए यह नॉट बॉल्ट है LNB आर्म में हम LNB केप इसी तरह फीट करते हैं अब हम रिफ्लेक्टर प्रेकेट को LNB आर्म के साथ अटेच करते हैं अब हम बॉल्ट को टाइट कर देते हैं यह एजल ब्रेकेट में हम तिन नट को इंसर्ट करते हैं यह एजल ब्रेकेट को हम रिफ्लेक्टर प्रेकेट साथे इस तरह अटेच करकी टॉपर वाला नट हम दूट टाइट करते हैं यह एलिविशन वाला दूट हम टाइट करते हैं यह एलन बी क्लैंप में हम यह एलन बी को फिट करते हैं यह एलन बी क्लैंप हम यह एलन बी आर्म के साथ अटेच करते हैं अब बॉल्ट हम टाइट कर देंगे रिफलेक्टर ब्रेकेट को हम रिफलेक्टर के साथ इसी तरह अटेच करके चार नट बॉल्ट टाइट करते हैं अब नट को हमें टाइट कर देना है मास्ट को फुटपात के साथ हम इस तरह अटेच करते हैं और नट बॉल्ट फिट कर देते हैं अब हम दोनों स्ट्रोट को लेते हैं तो हम इसी तरह हम दोनों स्ट्रोट लगाते हैं अब टाइट कर लेंगे अब हमें स्ट्रोट को लगाने के लिए चार छेद करना है अब हमें इसी तरह स्क्रोट को टाइट कर लेना है जो स्टेंड अच्छी तरह से फिट हो जाए देखो यह मैंने स्ट्रेंड लगा दिया है उसमें हमें यह स्टेंड 90 डिग्री पे होना चाहिए अगर 90 डिग्री पे होगा तब हमें मैक्सिमम सिग्नल कॉलेटी मिलेगी देखो यह 90 डिग्री पे ही है सर्विस की बलका एक पॉर्ट हमें इसी तरह LNB में कनेक्ट कर देना है LNB की पोजिशन दस टू पंदरा के बीच में रहेगी और दूसरा पॉर्ट हम सेटलाइट फैंडर में कनेक्ट करते हैं अब हम सेटलाइट फैंडर को ओन करते हैं फैंड डिवास में जाकर हम टाटा सकाई का ट्रांसपॉंडर हम सेलेक्ट करते हैं देखो यह मैंने टाटा सकाई का ट्रांसपॉंडर सेलेक्टर लिया है डिसको हम दिरे दिरे अलाइन करते हैं अफ डाउन लेप्ट राइट देखो यह मेरा सिगनल लागाया है 58 देखो अब 65, 63 है 66, 67 सिगनल आ गया है अब हम डिसको का नट हम टाइट कर देएंगे देखो यह अब डिस सेट हो गई है अब हम अब आप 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 कि फर्स्ट टाइम इंस्टोलिशंग में हमें सबसे पहले लेंग्रिज सिलेट करनी हैं उसमें हिंदी कि तमिल कि ते लोगो जैसी बहुत लेंग्रिज आती है मैंने इंग्लिश सिलेट करी है अब एचली सेटिंग करना है अब नेक्स्ट प्रेस करते हैं अब हम नेक्ट स्क्रीन पर प्रेस करते हैं एलेंबी सेटिंग में हमें इन्पुट स्वार्ज एलेंबी रखना है एलेंबी टाइप यूनिवर्सल रखना है लो बेंड एलेड फ्रीकंसी जिरो सत्तान वो पच्चास हाई अब हम नेक्स्ट स्क्रीन पर जाते हैं एंट्री पॉइंटे में हमें जी सेटलाइट की नाइन रखना है अब हम नेक्स्ट स्क्रीन पर हम जाएंगे सिग्नल में हमें सिग्नल स्ट्रेंद और सिग्नल कॉलिटी दिखाए दे सकती है तो उसमें सिग्नल स्ट्रेंद 18 है और सिग्नल कॉलिटी भी 18 है उसमें सब्सक्राइबर आइड़ी दिखाए दे सकती है अब हम नेक्स्ट स्क्रीन पर प्रेस करके कि देखो यह चित्र आ चुका है तो अब फर्स टाइम इंस्ट्रूलेशन हो गया है देखो यह चैनल आपको दिखाए दे रहे है कि अगर हमारी चैनल पर आप नए है तो हमारी चैनल को लाइक किजिए सेर किजिए और सब्सक्राइब किजिए ठेंक यू